Hello everyone, welcome in my organic chemistry class. Students, last class में मैंने आपको बताया था कि हाइड्रोलाइसिस रिएक्शन, हाइड्रोलाइसिस का मतलब जो होता है बच्चों वो ये होता है कि हम किसी भी आ, किसी भी कंपाउंड को वाटर में डिज़ोल्व करते हैं। ठीक है बच्चों, तो दैट इज़ हाइड्रोलाइसिस। तो जब हम phosphorus pentaoxide P four O ten को वाटर में डिज़ोल्व कर रहे थे तो बच्चों S three P O four बन रहा था और सिलिकॉन टेट्राक्लोराइड को वाटर में डिजोल्व कर रहे थे तो सिलिका बन रहा था। इसी तरह नाइट्रोजनस कंपाउंड को जब हम वाटर में डिजोल्व करते हैं तो अमोनिया और हाइड्रोक्साइड आयन बनते हैं। तो बच्चों इस तरीके से आज हम अगला इसी का यानी कि वाटर की जो अगली प्रॉपर्टी है chemical property, that is hydrates formation, यानी कि हाइड्रेट्स का निर्माण, कि किस तरह हाइड्रेट्स का निर्माण होता है। व्हाट इज हाइड्रेट्स? हाइड्रेट्स का मतलब होता है बच्चों कि, कि किसी भी कंपाउंड या एलिमेंट के साथ, किसी भी तत्व या यौगिक के साथ वाटर के मॉलिक्यूल कैसे जुड़ते हैं, वाटर के मॉलिक्यूल, पानी के मॉलिक्यूल कैसे ऐड होते हैं। तो बच्चों आज हम इसी के बारे में डिस्कस करेंगे, हाइड्रेट्स फॉर्मेशन, हाइड्रेट्स का बनना, कैसे हाइड्रेट बनते हैं। तो from aqueous solution many salt can be crystallize as hydrate salt. तो बहुत सारे सॉल्ट होते हैं वो एक्वस सॉल्यूशन में क्रिस्टलाइज होकर हाइड्रेट सॉल्ट बनाते हैं। हाइड्रेट सॉल्ट का मतलब होता है, हाइड्रेट लवण का मतलब होता है कि जिन ऐसे लवण जिनमें वाटर के मॉलिक्यूल ऐड होते हैं, वाटर के मॉलिक्यूल जुड़े होते हैं। ठीक है, जैसे आप टेंथ क्लास में पढ़ते आए हो बच्चों, आपको अगर याद हो तो मैं आपको याद दिला देता हूँ कि आपने पीओपी पढ़ा था। तो पीओपी प्लास्टर ऑफ पेरिस का आपने फॉर्मूला पढ़ा था, कैल्शियम सल्फेट एक जिप्सम का पढ़ा था कि calcium sulphate dot ten H two dot two H two O, ये आपने पढ़ा था जिप्सम का फॉर्मूला। और इसी के साथ आपने पीओपी का फॉर्मूला पढ़ा था calcium sulphate plus half dot half H two O. तो ये जो डॉटेड वाटर है that is a crystalline water, यानी कि जो दो मोल वाटर के हैं वो कैल्शियम सल्फेट के साथ हाइड्रेट्स मोल हैं। ठीक है बच्चों, तो ये हाइड्रेट्स वाटर होता है एक तरीके से कि किसी भी सॉल्ट के साथ, किसी भी सॉल्ट के साथ वाटर के मॉलिक्यूल का एडिशन होना, एसोसिएट होना, जुड़ना। तो such an association of water is of different type. ये जल का जो जुड़ना है, जल का जो एसोसिएशन है वो डिफरेंट तरीके से होता है, भिन्न भिन्न प्रकार से होता है। तो वाटर जो है वो किसी भी सॉल्ट के साथ क्रिस्टलाइज होकर, ठीक है ना, बहुत सारे सॉल्ट के साथ क्रिस्टलाइज होकर हाइड्रेट सॉल्ट बनाता है, यानी कि हाइड्रेट लवण बनाता है। ये आपके जल की केमिकल प्रॉपर्टी है। तो ये डिफरेंट डिफरेंट टाइप से जुड़ सकता है बच्चों। पहला टाइप है इसका कोऑर्डिनेट वाटर, यानी कि उपसहसंयोजी जल, ठीक है ना, या समन्वय जल भी इसको हम बोल सकते हैं। तो होता क्या है, जो कोऑर्डिनेट कंपाउंड होते हैं, जो उपसहसंयोजी यौगिक होते हैं, उनमें ये आपको बड़ा ब्रैकेट दिखाई दे रहा है बच्चों। ये कुछ ऐसा बना हुआ है, मैं बना के दिखाता हूँ। C R chromium, chromium और H two O whole six और इसके ऊपर प्लस थ्री। तो बच्चों ये जो स्क्वायर ब्रैकेट मैंने बनाया है ये रिप्रेजेंट करता है कोऑर्डिनेट स्फेयर को, कोऑर्डिनेशन स्फेयर को। और इसके बाहर इधर और इधर जो बच्चों होता है वो आयनिक स्फेयर होता है। जैसे कि आपका थ्री सी एल माइनस दिखाई दे रहा है, ये कहलाएगा बच्चों आयनिक स्फेयर यानी कि आयनिक मंडल, और ये कहलाता है समन्वय मंडल, समन्वय मंडल या कोऑर्डिनेट स्फेयर। तो इस कोऑर्डिनेट स्फेयर के अंदर, इसके अंदर जो वाटर के मॉलिक्यूल होते हैं बच्चों, ये वाटर के मॉलिक्यूल कहलाते हैं कोऑर्डिनेट वाटर। तो क्रोमियम हेक्सा, ये एक्वा जो आपको दिखाई दे रहा है वाटर, छः मोल हैं इसके। इसका फॉर्मूला मैं आपको बड़े-बड़े अक्षरों में लिख देता हूँ, C R H two O का होल सिक्स। तो छः वाटर मॉलिक्यूल इस कोऑर्डिनेट स्फेयर के अंदर है, इस समन्वय मंडल के अंदर है। तो that is coordinate water molecule. तो ये जो वाटर है बच्चों, ये कोऑर्डिनेट वाटर मॉलिक्यूल है, कोऑर्डिनेटेड वाटर मॉलिक्यूल, समझ गए, क्योंकि ये कोऑर्डिनेट स्फेयर में है। इसके बाहर जो भी होते हैं मॉलिक्यूल या एटम, वो आयनिक स्फेयर होता है। जैसे थ्री सी एल माइनस, तो जो सी एल माइनस है वो आयनिक स्फेयर में है, आयनिक स्फेयर, आयनिक मंडल, आयनिक है ना स्फेयर, आयनिक स्फेयर और कोऑर्डिनेट स्फेयर, इसको कोऑर्डिनेट स्फेयर बोलते हैं जो स्क्वायर ब्रैकेट में होता है। तो आयनिक स्फेयर यानी कि आयनिक मंडल में और एक समन्वय मंडल। तो समन्वय मंडल के अंदर जो वाटर मॉलिक्यूल आपको दिखाई दे रहे हैं यानी कि कोऑर्डिनेट स्फेयर के अंदर, दैट इज कोऑर्डिनेट वाटर. आगे चलते हैं इंटरस्टिशियल वाटर। देखिए इंटरस्टिशियल वाटर वो होता है जब किसी भी मॉलिक्यूल के बीच में इंटरस्टिशियल साइट में यानी कि अंतराकाशीय स्थानों में वाटर मॉलिक्यूल चला जाए। जैसा मैंने आपको बताया था कि जो हाइड्राइड होते हैं उनके बीच में मान लो कभी-कभी क्या हो जाती है, जगह होती है, तो इस जगह अगर वाटर मॉलिक्यूल ट्रैप हो जाएगा, ठीक है, ये आपका बेरियम क्लोराइड है B A C L two, तो B A C L two barium chloride के अंदर बीच-बीच में दो मॉलिक्यूल वाटर के होते हैं। तो ये जो वाटर मॉलिक्यूल है बच्चों, ये वाटर मॉलिक्यूल होगा इंटरस्टिशियल, इंटरस्टिशियल वाटर यानी कि अंतराकाशीय जल। जब जल के अणु अंतराकाशीय स्थानों में, जल के अणु किसी यौगिक के अंतराकाशीय स्थानों में चले जाते हैं, इंटरस्टिशियल साइट में चले जाते हैं, तो इसको अपन इंटरस्टिशियल वाटर कहते हैं। तो जब वाटर मॉलिक्यूल ट्रैप कर लिए जाते हैं इंटरस्टिशियल साइट में, तो उसको इंटरस्टिशियल वाटर कहते हैं। तो बेरियम क्लोराइड में जो दो वाटर मॉलिक्यूल हैं वो इंटरस्टिशियल वाटर मॉलिक्यूल हैं। तीसरा बात करते हैं हाइड्रोजन बॉन्डेड वाटर। तो देखिए आपको यहाँ पर कॉपर सल्फेट दिखाई दे रहा है। देखो बच्चों, copper sulphate C U S O four dot dot five S two O. तो कॉपर सल्फेट में पाँच वाटर मॉलिक्यूल होते हैं। इन पाँच वाटर मॉलिक्यूल को जब वास्तव में देखा जाता है या वास्तव में इनकी क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर देखते हैं, तो कॉपर सल्फेट में, कॉपर सल्फेट में चार वाटर मॉलिक्यूल कोऑर्डिनेट स्फेयर के अंदर होते हैं और बाकी सल्फेट और एक वाटर मॉलिक्यूल कोऑर्डिनेट स्फेयर के बाहर आयनिक स्फेयर में होता है। तो आयनिक स्फेयर में केवल एक वाटर मॉलिक्यूल है बच्चों, एक जल का अणु अणु है, इसलिए ये जो एक जल का अणु जो आयनिक स्फेयर में है ये ही केवल हाइड्रोजन बॉन्ड बनाता है। तो बच्चों जो वाटर मॉलिक्यूल कोऑर्डिनेट स्फेयर के बाहर होता है वो हाइड्रोजन बॉन्ड बनाता है, और जो कोऑर्डिनेट स्फेयर के अंदर होते हैं वो कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाते हैं। समझ गए? तो कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाएंगे, this is the coordinate water and this is the hydrogen bonded water. तो ये जो वाटर है ये है हाइड्रोजन बॉन्डेड, यानी कि हाइड्रोजन बंध वाला, जो कि हाइड्रोजन बंध से जुड़ा हुआ है। और ये जो वाटर मॉलिक्यूल है ये आपके कोऑर्डिनेट बॉन्ड है, यानी कि उपसहसंयोजी जल है, ये उपसहसंयोजी जल। ठीक है बच्चों, तो कुल मिला के यहाँ पर हमने देखा कि हाइड्रेट फॉर्मेशन में तीन तरह के हाइड्रेटेड वाटर होता है, एक तो कोऑर्डिनेट वाटर, एक इंटरस्टिशियल वाटर और एक हाइड्रोजन बॉन्डेड वाटर। तो अब इसी से रिलेटेड एक क्वेश्चन आपको दिया गया है 9.4 कि how many hydrogen bonded water molecule are associate in the copper sulphate five H two O, कि हाइड्रोजन बॉन्डेड वाटर के मॉलिक्यूल कितने होते हैं कॉपर सल्फेट में। तो बच्चों हमें अभी अभी मैंने आपको बताया कि कॉपर सल्फेट के अंदर अगर आप गौर से देखो तो कॉपर सल्फेट में चार वाटर मॉलिक्यूल तो कोऑर्डिनेट स्फेयर के अंदर होते हैं, यानी कि समन्वय मंडल के अंदर होते हैं, और एक वाटर मॉलिक्यूल बाहर होता है। ये जो बाहर वाला वाटर मॉलिक्यूल है यही हाइड्रोजन बॉन्ड बनाता है। इसका मतलब इसका आंसर आएगा ओनली वन। ठीक है, तो आंसर लिखा हुआ है only one water molecule which is outside the brackets, यानी कि coordinate sphere, it is the hydrogen bonded, the other four molecule of water are coordinated. तो चार वाटर मॉलिक्यूल तो उपसहसंयोजी हैं और एक वाटर मॉलिक्यूल हाइड्रोजन बॉन्डेड है। ठीक है बच्चों, बच्चों अब हम नेक्स्ट पढ़ने जा रहे हैं वाटर के type. It is the most theoretical topics in this chapter, hard water and soft water. बच्चों इस चीज़ का ध्यान रखना है हमको कि अब जो भी मैं पढ़ाने जा रहा हूँ एक थियोरेटिकल टॉपिक है और बिल्कुल आपको इसको लर्न करना है और इसकी रिएक्शन एज इट इज़ लिखनी है। ठीक है, तो आज हम बात कर रहे हैं पानी के बारे में कि पानी कितने प्रकार का होता है। हिंदी में बोलते हैं कठोर जल और मृदु जल, hard water and soft water. तो इसके बारे में अब मैं पढ़ा रहा हूँ बच्चों। Rain water is almost pure, जो बारिश का पानी होता है वो ऑलमोस्ट कैसा होता है, प्योर होता है। May contain some dissolve gases from the atmosphere, हो सकता है कि इसके अंदर कुछ वातावरण की, वायुमंडल की कुछ गैसें मिली हुई हों। ठीक है ना। May contain some dissolve gases from atmosphere, हो सकता है कि वायुमंडल की एटमॉस्फेयर की कुछ गैसें इसके अंदर डिजोल्व हों, लेकिन फिर भी रेन वाटर ऑलमोस्ट कैसा होता है बच्चों, प्योर होता है। बीइंग ए गुड सॉल्वेंट, तो जो रेन वाटर होता है एक गुड सॉल्वेंट होता है। When it flow on the surface of the earth, तो when it flows on the surface of the earth, जब ये पानी बारिश के द्वारा जब पानी नीचे आता है और जब ये अर्थ की सरफेस पर फ्लो होता है तो इसके अंदर बहुत सारी चीज़ें क्या हो जाती हैं बच्चों, डिजोल्व हो जाती हैं। तो एक गुड सॉल्वेंट है ये।
It dissolve many salt, तो इसके अंदर बहुत सारे सॉल्ट क्या हो जाते हैं बच्चों, डिजोल्व हो जाते हैं। तो presence of calcium and magnesium salt in the form of hydrogen carbonate, यानी कि बच्चों magnesium hydrogen carbonate, magnesium hydrogen carbonate अगर हम बात करें, और इसी तरह अगर हम बात करें दूसरे की मैग्नीशियम हाइड्रोजन कार्बोनेट के अलावा अगर हम बात करें कैल्शियम हाइड्रोजन कार्बोनेट, तो कैल्शियम हाइड्रोजन कार्बोनेट और मैग्नीशियम हाइड्रोजन कार्बोनेट जो होते हैं बच्चों, वो इस पानी को कैसा बना देते हैं, हार्ड बनाते हैं। तो अगर हम कहें कि जो वाटर है वो हार्ड होता है किसकी वजह से, तो due to the presence of calcium और मैग्नीशियम हाइड्रोजन कार्बोनेट, कैल्शियम और मैग्नीशियम के जो हाइड्रोजन कार्बोनेट है उनकी उपस्थिति की वजह से आपका जो पानी है वो कैसा हो जाएगा, हार्ड हो जाएगा, that is hard water. तो अगर आपसे कोई कहे कठोर जल में कौन सी अशुद्धियाँ पाई जाती हैं, कौन सी इम्प्यूरिटीज होती हैं, तो आंसर आएगा hydrogen carbonates of calcium and magnesium, यानी कि कैल्शियम और मैग्नीशियम के हाइड्रोजन कार्बोनेट। अब हम बात करते हैं हार्ड वाटर। तो hard water does not give lather with soap. जो हार्ड वाटर होता है, जो कठोर जल होता है, वो साबुन के साथ झाग नहीं देता है। Water free from soluble salt of calcium and magnesium is called soft water. अब सॉफ्ट वाटर की बात करें, मृदु जल कौन सा होता है, तो मृदु जल वो जल होता है, वो पानी होता है, सॉफ्ट वाटर वो वाटर होता है जिसमें कैल्शियम और मैग्नीशियम के सॉल्ट नहीं होते हैं, यानी कि कैल्शियम हाइड्रोजन कार्बोनेट और मैग्नीशियम हाइड्रोजन कार्बोनेट की इम्प्योरिटीज नहीं होती है, उसे हम क्या कहते हैं बच्चों, सॉफ्ट वाटर कहते हैं। तो it gives lather with soap easily. तो ये क्या होता है, ये जो सॉफ्ट वाटर है वो साबुन के साथ इजीली झाग दे देता है। अगला है बच्चों, अगला हम बात करें <clears throat> देखो hard water hard water from scum precipitate with soap. जो हार्ड वाटर होता है वो साबुन के साथ स्कम बना देता है, गंदगी बना देता है, अवक्षेप बना देता है या प्रेसिपिटेट बना देता है, कुछ भी कहो इसको। स्कम एक चिपचिपा है ना, एक स्टिकी सब्सटेंस होता है। आपने देखा होगा कि कुछ साबुन जो होते हैं वो पानी में झाग नहीं देते और बल्कि लेथर की जगह, झाग की जगह चिपचिपा गंदा पदार्थ बना देते हैं, ठीक है, जिसको अपन प्रेसिपिटेट बोलेंगे, अवक्षेप बोलेंगे। <clears throat> Soap containing sodium citrate, soap के अंदर मोस्टली सोडियम सिट्रेट होता है, जिसका फॉर्मूला होता है C seventeen S thirty five C double O C double bond O O N A. तो react with the hard water, जो सोडियम सिट्रेट होता है वो हार्ड वाटर के साथ रिएक्शन करता है एंड प्रिसिपिटेट आउट कैल्शियम और मैग्नीशियम सिट्रेट। और कैल्शियम और मैग्नीशियम, देखो यहाँ पर जो सोडियम दिखाई दे रहा है ना आपको, इसकी जगह कैल्शियम आ जाएगा, ठीक है। तो आपके पास सोडियम सिट्रेट साबुन के अंदर मेनली होता है C seventeen H thirty five C double bond O O N A, ये होता है। और जब ये आपके पास कैल्शियम से रिएक्शन करेगा बच्चों ये रिएक्शन करता है कैल्शियम से, तो आप कैल सोडियम हट जाएगा यहाँ से और कैल्शियम इसकी जगह आ जाएगा, लेकिन कैल्शियम की वैलेंसी टू है ना, इसलिए इसको बैलेंस करने के लिए आपके पास C seventeen S thirty five C double one O O के कितने मोल होने चाहिए, दो मोल होने चाहिए, तब जाके कैल्शियम से जुड़ेगा। तो ये कैल्शियम सिट्रेट बन गया, that is the sodium citrate. और रिएक्शन के बाद बन जाता है वाटर के साथ, जब अपन ने इसको धोया, साबुन को लगाया, हार्ड वाटर में कैल्शियम प्रेजेंट होते हैं, कैल्शियम आयन, वो इसके साथ रिएक्शन करके कैल्शियम सिट्रेट बना देंगे, that is calcium citrate. और आपके पास जो सोडियम के दो मोल हैं वो आपके पास पानी में बाहर रह जाएँगे, जो कि स्कम होती है, गंदगी होती है। ठीक है बच्चों, अब हम बात करते हैं तो it is, it is therefore, it is therefore unsuitable for laundry. इसका मतलब लॉन्ड्री के अंदर ये पानी, लॉन्ड्री मतलब कपड़े धोने के लिए ये कैसे होते हैं, अनसूटेबल होते हैं। It is harmful for boilers as well because of deposition of salt in the form of scale. देखिए जो बॉयलर्स होते हैं जिनके अंदर अपन म-, पानी को बॉयल करने का काम करते हैं, तो उन, उन कंटेनर को, उन पात्र को, उन बर्तनों को ये जो, अ, अशुद्धियाँ हैं, ये जो इम्प्योरिटीज़ हैं कैल्शियम वगैरह, ये, ये उनके अंदर जम जाती हैं और उनको ख़राब कर देती हैं। तो because of deposition of salt in the form of scale, ठीक है ना, this reduce the efficiency of the boiler. तो ये जो, अ, स्कम जो जमा है, ये जो गंदगी, जो सॉल्ट जो पानी के कंटेनर में जम जाती हैं बॉयल करने पर, वो उस बॉयलर को क्या कर देती हैं बच्चों, ख़राब कर देती हैं, उसकी एफिशिएंसी को कम कर देती हैं। ठीक है ना। The hardness of water is of two type. तो देखिए जो पानी की हार्डनेस है वो दो टाइप की होती है बच्चों। एक तो होती है टेम्परेरी, एक तो टेम्परेरी हार्डनेस है जिसको अपन इजीली क्या कर सकते हैं, रिमूव कर सकते हैं, दूर कर सकते हैं। और एक परमानेंट हार्डनेस है जिसको अपन केमिकल मेथड से दूर करते हैं बच्चों, इजीली दूर नहीं कर सकते हैं। तो सबसे पहले आज हम आपको बताने वाले हैं टेम्परेरी हार्डनेस, ठीक है। तो टेम्परेरी हार्डनेस की बात करेंगे। Temporary hardness is due to the presence of magnesium and calcium hydrogen carbonate. तो जो टेम्परेरी यानी कि अस्थायी कठोरता जो होती है, टेम्परेरी का मतलब होता है अस्थायी, तो अस्थायी कठोरता जो होती है बच्चों वो मैग्नीशियम और कैल्शियम हाइड्रोजन कार्बोनेट की वजह से होती है, जिसको अपन आसानी से पानी को बॉईल, पानी को बॉईल करके भी निकाल सकते हैं। तो फर्स्ट मेथड है इसका बॉइलिंग, यानी कि जनरली हम पानी को जब बॉईल करते हैं तो बॉईल करने से कैल्शियम और हाइड्रोजन के कार्बोनेट इजीली उसमें से रिमूव हो जाते हैं। देखिए बच्चों ये रहा मैग्नीशियम हाइड्रोजन कार्बोनेट, जब हम इसको हीट करेंगे तो वो मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड में बदल जाएगा। मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड की फॉर्म में ये आपको प्रिसिपिटेट मिलेगा जो जम जाएगा कंटेनर में, और जबकि सी ओ टू जो है वो एटमॉस्फेयर में रिलीज हो जाएगा। तो ड्यूरिंग द बॉइलिंग, गर्म करने के दौरान, बॉईल करना मतलब उबालना, जब हम पानी को उबालेंगे the soluble magnesium hydrogen carbonate is convert into insoluble magnesium hydroxide and calcium hydrogen carbonate is change into insoluble calcium carbonate.
तो जो कैल्शियम हाइड्रोजन कार्बोनेट है वो बॉईल करने पर, पानी को उबालने पर कैल्शियम कार्बोनेट में कन्वर्ट हो जाता है, और मैग्नीशियम हाइड्रोजन कार्बोनेट जो है वो बॉईल करने पर मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड में कन्वर्ट हो जाता है। It is because of high solubility of product of magnesium hydroxide as compare to magnesium carbonate that magnesium hydroxide is precipitate. तो देखो इसकी सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट जो होता है ना वो क्या होता है बच्चों, ज़्यादा होता है किसके कंपैरिजन में, मैग्नीशियम कार्बोनेट के कंपैरिजन में। इसीलिए यहाँ से मैग्नीशियम कार्बोनेट नहीं बनेगा, यहाँ से मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड बनेगा और यहाँ से कैल्शियम कार्बोनेट बनता है। These precipitate can be remove by filtration, और फिर हम उसको आसानी से छान कर क्या कर सकते हैं, अलग कर सकते हैं। Filtrate thus obtain will be soft water, और जो छना हुआ पानी आपको जो मिलेगा बच्चों वो आपको हम उस फिल्ट्रेट को हम क्या बोलेंगे, सॉफ्ट वाटर बोलेंगे। दूसरा जो मेथड हम टेम्परेरी हार्डनेस को दूर करने के लिए बच्चों ये बहुत इंपॉर्टेंट है, पहला बॉइलिंग और दूसरा Clark method. Clark method it is very very important, ध्यान याद होना चाहिए आपको। In this method calculated amount of lime is added to hard water. देखिए क्या किया जाता है कि जो आपका हार्ड वाटर है उसके अंदर एक कैलकुलेट अमाउंट में, यानी कि पहले से ही हमें पता होना चाहिए कि हम 100 ग्राम, 200 ग्राम, 150 ग्राम, कितना ग्राम कैल्शियम हाइड्रोक्साइड हम इसके अंदर क्या करेंगे, ऐड करेंगे, ठीक है, हार्ड वाटर में, जिसकी वजह से कैल्शियम हाइड्रोजन कार्बोनेट और कैल्शियम हाइड्रोक्साइड दोनों आपस में रिएक्शन करेंगे और कैल्शियम कार्बोनेट बना देंगे और आपको वाटर ऑब्टेन हो जाएगा। तो calcium carbonate as a precipitate अवक्षेप के रूप में बाहर निकल जाएगा, जिसको छान कर हम अलग कर लेंगे और आपको प्योर वाटर छना हुआ पानी मिल जाएगा। तो क्लार्क मेथड बहुत ही ईजी मेथड है, कुछ नहीं किया बच्चों, हमने क्या किया कि जो आपका हार्ड वाटर है उसके अंदर कैल्शियम हाइड्रोक्साइड डाल दिया, ठीक है ना, लाइम डाल दिया हमने, थोड़ा सा लाइम वाटर डाल दिया, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। और जैसे ही हम कैल्शियम हाइड्रोक्साइड डालेंगे तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड और कैल्शियम हाइड्रोजन कार्बोनेट दोनों आपस में रिएक्शन करेंगे और दोनों रिएक्शन करके एक प्रीसिपिटेट कैल्शियम कार्बोनेट बना देंगे, आपको वाटर मॉलिक्यूल ऑब्टेन हो जाएगा। इसी तरह मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड में भी जब आप कैल्शियम हाइड्रोक्साइड मिलाओगे तो वहाँ से भी आपको कैल्शियम कार्बोनेट और मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड दोनों प्रीसिपिटेट मिल जाते हैं और साथ में वाटर मिल जाएगा। तो इस प्रीसिपिटेट को, इस अवक्षेप को छान कर अलग कर लिया जाता है और शुद्ध जल यानी कि सॉफ्ट वाटर आपको यहाँ पर मिल जाता है। This method is known as बच्चों क्लार्क मेथड। तो बच्चों अब नेक्स्ट क्लास में हम आपको बताएंगे परमानेंट हार्डनेस को हम कैसे कैसे मेथड से दूर कर सकते हैं। अभी जो हमने मेथड बताया वो टेम्परेरी हार्डनेस के थे, यानी कि अस्थायी कठोरता को दूर करने के लिए बॉइलिंग और क्लार्क मेथड। ये दोनों मेथड आपको बच्चों याद होनी चाहिए, इसलिए इनको अच्छे से आप लिख लेना विद रिएक्शन। ठीक है बच्चों, मिलते हैं अब नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट वीडियो के साथ, नए टॉपिक के साथ। Thank you so much, good bye and take care.